हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है five best books to read. तो पहली बुक है magic of thinking big by David J Schwartz. ये बुक मैंने पूरी पढ़ी हुई है। सो, इस बुक में जो भी विन विन सिचुएशन है पूरा उसका सम अप कर पे करके पूरे एग्जाम्पल के साथ इसमें यहाँ पर समझाया है कि आ, किसी की मतलब हेल्प करने से हमें क्या उसके बेनिफिट्स मिलेंगे, तो इसमें पूरा एग्जाम्पल के साथ समझाया है। तो ये एक अच्छी बुक है, right. Then second book power of positive thinking by Norman Vincent Peale. तो इन्होंने इस बुक में एक तो पॉजिटिव थिंकिंग के बारे में समझाया है, फिर अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स लिए, जैसे कि आ, आ, जब आप प्रे करते हो तो उसकी क्या इफ़ेक्ट होती है आपके माइंड में, राइट। तो ये सारी बातों को सम अप करके पूरी बुक में, ये बहुत ही छोटी बुक है, राइट, तो जल्दी ख़त्म कर सकते हैं हम लोग। तो power of positive thinking by Norman Vincent. Then third book that is Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki and Sharon Lechter. तो इस बुक में मनी मैनेजमेंट के बारे में पूरा समझाया है कि आ, आप अगर फाइनेंशियली फ्रीडम पाना चाहते हो तो आपको अपनी जो इनकम है उसको कैसे मैनेज किया जाए, राइट। तो ये पूरा इस बुक में समझाया है। देन फोर्थ बुक है power of subconscious mind by Joseph Murphy. तो ये भी एक अच्छी बुक है कि आपका जो माइंड है, एक्चुअली सबकॉन्शियस माइंड है, उसकी क्या पावर्स है, उस पावर्स के से आपकी लाइफ में क्या इफ़ेक्ट्स आएगी, ये उस बुक में आपको समझाया है। Then fifth book that is you can win by Shiv Khera. ये इंडियन ऑथर है, ये एक अच्छी बुक है। इसकी जो लैंग्वेज है वो भी थोड़ी इजी लगी मुझे, तो पढ़ने में भी अच्छा लगता है। सो यू कैन विन. तो अलग-अलग एक्स जो भी अलग-अलग मेथड्स होती है, राइट, कि कैसे हमें वर्क एटीट्यूड रखना चाहिए, कैसे बिहेव रखना चाहिए, तो ये पूरी बुक में सम अप करके हमें समझाया है। Then now time for bonus book that is Today Matters by John C Maxwell. तो ये बुक सबसे ज़्यादा मुझे अच्छी लगी। नाम थोड़ा अलग है टुडे मैटर्स, बट अंदर जो कंटेंट है ये अगर आप एक बार देखोगे तो ये आपको पढ़ने में भी अच्छा लगेगा और आपकी जो टर्निंग पॉइंट है ये book as a life turning point बन सकती है। तो ये भी एक अच्छी बुक है।